Welcome students, welcome to GYAN WISDOM। ये हमारा सेकेंड लेक्चर है बिजनेस स्टडीज़ का। हम कर रहे थे Financial Management, that is class 12 का पार्ट बी से चैप्टर 1 जो है हमारा। हमने उसका पहला क्लास जो है कंप्लीट कर लिया है। पहला क्लास आप लोगों को अच्छा भी लगा होगा, मैंने देखा है, uh, आप लोगों का कमेंट मुझे अच्छा ही लगा है। तो चलो आज का हम क्लास स्टार्ट करते हैं। सो लास्ट क्लास में हमने कर लिया था क्या क्या। लास्ट क्लास में हमने कर लिया था Financial Management क्या होता है वो हमने पढ़ लिया था, रोल या इंपॉर्टेंस क्या है वो हमने पढ़ लिया था। उसके बाद में हमने कर लिया था ऑब्जेक्टिव्स। ऑब्जेक्टिव में उसके बाद में हमने पढ़ा था जो फंक्शंस है, that means functions of Financial Management क्या होता है। तीन तरह के डिसीजन जो होते हैं, एफडीआई मैंने आपको बताया था, investment decision, dividend decision और financial decision. तो ये हमने कर लिया था। उसके बाद में हमने investment decision का meaning, types of investment decision और क्या-क्या फैक्टर्स है जो इफेक्ट करते हैं investment decision को, ये सब हमने लास्ट क्लास में देख लिया था। आज हम स्टार्ट करेंगे financial decision क्या होता है उसके बारे में, ठीक है। सो बेसिकली जब भी हम फाइनेंस का बात करते हैं, मतलब पैसा लगाने की जो बात करते हैं, बिजनेस के अंदर पैसा लगाने की, तो वहाँ पर दो चीज़ होता है, एक होता है डेप्ट और एक होता है इक्विटी, ठीक है। नाउ डेप्ट क्या होता है? डेप्ट वो पोर्शन है जो आप मार्केट से उठाते हो और अपने बिजनेस में यूज़ करते हो। इक्विटी वो पैसा है जो आपका खुद का होता है और बिजनेस में लगाते हो, ठीक है। So as a finance manager आपको इन दोनों के बीच में एक रेशियो रखना पड़ता है, एक स्टैंडर्ड रेशियो रखना पड़ता है। बेसिकली वो टू इज टू वन का होता है, ठीक है। अगर वो रहेगा तो हम क्या मानते हैं कि आपका जो बिजनेस है वो सही सही चल रहा है, ठीक है। और अगर ये आप मेंटेन नहीं कर पाते हो तो हम मानते हैं कि आपका बिजनेस हो सकता है बाद में लिक्विडिटी के वक्त उसमें प्रॉब्लम आए, ठीक है। तो चलो देखते हैं इसके अंदर और क्या-क्या बात है। सबसे पहले फाइनेंसिंग डिसीजन हम कहते हैं, कहते हैं किसे कहते हैं। So it concerned with the quantum of finance. Quantum means quantity of finance to be raised from various source, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर फाइनेंसिंग डिसीजन में हम कहाँ से पैसा उठा रहे हैं, ठीक है, from various source, long term sources. तो सपोज मान लो ये बेसिकली फाइनेंसिंग डिसीजन जो होता है वो क्या आप हमसे क्या बात करता है, एक था इन्वेस्टमेंट, कहाँ पैसा लगाते हो, एक है फाइनेंस, आप कहाँ से पैसा उठा रहे हो, ठीक है। सो आप कहाँ से पैसा उठाते हो उस सोर्स की अगर हम बात करें तो, तो यहाँ पर दो तरह का सोर्स होता है। एक हम कहते हैं there are share holders fund, दो तरह के फंड होते हैं, एक शेयर होल्डर्स फंड और एक होता है बोरोड फंड, ठीक है। जो अभी हमने आपको बताया था डेप्ट और इक्विटी के, तो जो शेयर होल्डर्स का जो पैसा है वो क्या है हमारा, वो है हमारा इक्विटी, और जो बोरोड फंड है वो हमारे लिए क्या होगा, वो हमारे लिए होगा डेप्ट, ठीक है। अब इसके अंदर क्या होता है, शेयर्स, डिबेंचर्स, लोन्स। शेयर जो है इक्विटी है, जबकि डिबेंचर क्या है वो बोरोड फंड है, ठीक है, मतलब डेप्ट है। लोन क्या है, बोरोड फंड है, मतलब डेप्ट है, ठीक है। But a proper mix of the above security is very much essential for maintaining the good capital structure of the company. Capital structure word आपको याद होगा, लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था, आ, कुछ इस तरह मैंने आपको बताया था ये कि डेप्ट बाय इक्विटी, सॉरी यहाँ पर लिखने के लिए, हाँ, डेप्ट बाय इक्विटी को हम लोग क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं कैपिटल स्ट्रक्चर, ठीक है। और एक अच्छा कैपिटल स्ट्रक्चर होने के लिए क्या होगा, इन दोनों का एक मिक्सचर, एक मतलब एक प्रॉपर मिक्स करना पड़ेगा, कितना रुपया हमें डेप्ट लगाना है, मतलब कितना रुपया बाहर से उठाना है और कितना हमें खुद का लगाना है, ठीक है। और दोनों का ही अपना अपना फ़ायदा, अपना अपना नुकसान है। आप ये सोचोगे या पूछोगे कि बताओ सर, अगर मान लो डेप्ट से अगर हम सारा बिजनेस स्टार्ट कर ले, मान लो अगर मैं सिंपली सोचना, ठीक है, कंपनी को छोड़ दो अभी, अभी हम जस्ट सोचते हैं, मान लो मैं 10 लाख रुपया मार्केट से उठाकर बिजनेस स्टार्ट कर दिया, ठीक है, और आपको जैसा पता है कि अगर मान लो मेरा कंपनी चल रहा है, पब्लिक कंपनी है, तो अगर पैसा डूब भी जाता है, ठीक है, और अगर मैं मान लो, तो सिंपली अब हम एक एग्जांपल लेकर समझते हैं, ठीक है। देखो सपोज मान लो डेप्ट की अगर हम बात करें, हम मार्केट से 10 लाख रुपया मान लो मैंने उठा लिया, ठीक है, और मैंने एक दुकान स्टार्ट कर दिया, तो यहाँ पर क्या है, मेरा खुद का पैसा ना के बराबर लगा हुआ है, मतलब नहीं लगा हुआ है, ठीक है। अब बट इन लोगों को पैसा तो देना पड़ेगा, जब हम डेप्ट उठाते हैं तो उसमें हमें क्या देना पड़ेगा, हमें रिटर्न यानी कि हमें इंटरेस्ट भरना पड़ता है। जितना ज़्यादा आप लोन लेते हो उतना ज़्यादा आपको क्या करना पड़ेगा, रिटर्न, उसे इंटरेस्ट देना होगा। सपोज मान लो 10% है, मतलब 1 लाख रुपया मुझे हमेशा देना है, अब 1 लाख रुपया मुझे इससे कमाना ही पड़ेगा। सपोज मान लो अगर मैं इस फंड का सही तरह से यूज़ ना कर पाया और किसी भी कारणवश अगर ये रुपया नहीं पूरा कर पाया तो मेरा क्या होगा, मेरा धीरे धीरे मेरा डेप्ट बढ़ते जाएगा, है ना। तो इस तरह से हम देखा जाए तो सिर्फ डेप्ट से भी बिजनेस करना सही नहीं है, उतना ज़्यादा इक्विटी मेरे पास होना भी चाहिए तभी जाकर मैं कर पाऊंगा। तो इन दोनों का एक रेशियो होना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। चलो क्या क्या फैक्टर्स है जो फाइनेंसिंग डिसीजन को इफेक्ट करते हैं। सबसे पहला है कॉस्ट। कॉस्ट का मतलब क्या होता है, कितना रुपया आपको एज इंटरेस्ट पे करना पड़ रहा है। सपोज मान लो ए और बी से आप मान लो पैसा अगर ले रहे हो, ठीक है, तो try to obtain the fund from cheaper source. Fund हमें हमेशा वहाँ से उठाना चाहिए जहाँ पे हमें कम पैसा लगे। जैसे मान लो एक है हमारे पास इक्विटी शेयर होल्डर और एक है प्रेफरेंस शेयर होल्डर, ठीक है। अब देखो इक्विटी शेयर होल्डर वाले को क्या करना पड़ेगा, हमें सारे पैसे को बांट कर जो पैसा बचेगा उसमें से मुझे इन्हें देना है, ठीक है, जबकि प्रेफरेंस शेयर होल्डर को आउट ऑफ प्रॉफिट पहले मुझे इन्हें देना होगा। तो हम ट्राई करेंगे इसके तरफ जाने का, ठीक है। अब सपोज मान लो मेरे पास एक प्रेफरेंस शेयर है जो है मान लो 10% का, ठीक है, और एक मान लो डिविडेंड है मेरे पास, सॉरी डिबेंचर्स है मेरे पास जो है 20% का। अब यहाँ पर हम क्या चाहेंगे कि प्रेफरेंस शेयर हम ज़्यादा इशू करें और डिबेंचर्स कम करें, ताकि हमें क्या मिलेगा, हमें इंटरेस्ट यानी कि जो कॉस्ट जो है हमारा, जो पैसा जो हमें देना है उस पर वो हमारा कम पड़े, है ना। सो इसी तरह से हम आ, मतलब पहले हमें एनालाइज करना पड़ता है। देन हमें देखना पड़ता है रिस्क कितना है। अगर हम ज़्यादा पैसा कहीं से लेते हैं तो उस पर रिस्क भी इन्वॉल्व होगा, तो क्या रिस्क है, तो risk factor is each in each source must be considered. दोनों ही सोर्स का या जितने भी सोर्स हैं उन सभी का पहले हमें रिस्क को भी एनालाइज करना पड़ता है। फ्लोटेशन कॉस्ट, फ्लोटेशन कॉस्ट का मतलब क्या होता है, कि अगर मान लो जब आप कहीं से भी पैसा जब उठाते हो तो उसको उठाने के बाद में या उठाने के टाइम में बहुत सारे खर्च आते हैं, एक्स्ट्रा एक्सपेंसेस आते हैं। तो उन सभी एक्सपेंसेस को भी हमें पहले देखना पड़ता है कि सपोज मान लो, अब एक एग्जांपल देकर समझाता हूँ। मान लो दो बैंक है, एक बैंक है ए और एक बैंक है बी। इस बैंक का इंटरेस्ट रेट है फाइव परसेंट, ठीक है, और इस बैंक का इंटरेस्ट रेट है सिक्स परसेंट, ठीक है। अब अगर ऐसे अगर मैं मान लो मैं हूँ मिस्टर एक्स, मुझे पैसा लेना है तो मैं किसके पास जाऊँगा, मैं जाऊँगा इसके पास, ठीक है, क्योंकि ये फाइव परसेंट पे दे रहा है, ठीक है। बट सपोज मान लो इनके पास जब मैं जाता हूँ तो ये अपना एक फॉर्म निकालते हैं, उस फॉर्म का चार्ज हमसे मांग लेते हैं, सपोज मान लो कुछ एक अमाउंट, ठीक है, कोई दो, दो तीन अलग अलग खर्चा है इनका सिक्योरिटी के रूप में, तो वो सब मान लेते हैं, ठीक है। तो देखते हैं कि ये सब देखकर मेरा जो पैसा है वो कॉम्परेटिवली इससे ज़्यादा लग गया, जबकि मैं इसके पास जाता तो शायद कम पड़ता, ठीक है। तो ये भी चीज़ ये होता है कि आप फ्लोटेशन कॉस्ट, मतलब जो एक्स्ट्रा कॉस्ट है जो उस चीज़ को करने के समय हमें देना पड़ता है। जैसे कि अंडरराइटिंग कमीशन, जब आप शेयर्स को बेचते हो तो उस समय अंडरराइटिंग कमीशन भी पे, पे करना पड़ता है, तो उसके लिए कितना रुपया खर्चा देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ भी हमें कंसिडर करना पड़ता है। नेक्स्ट है कैश फ्लो पोजीशन, मतलब पैसा आना मैंने आपको बताया था, और जाना, ठीक है। कैश फ्लो का मतलब क्या होता है, पैसा आना और जाना। तो कहीं से सिर्फ पैसा लेना ही इंपॉर्टेंट नहीं होता है, उसे पैसा आपको रिपे भी करना पड़ेगा। तो इसके लिए आपको एक स्ट्रॉन्गर कैश फ्लो चाहिए होगा, ताकि जब आप पैसा जब लेने जाओगे तो वो देखेगा कि हाँ भाई तेरे पास इतना पैसा देने का औकात है कि नहीं, कहने का मतलब क्रेडिट वर्दीनेस है कि नहीं, है ना, या अगर मान लो आप दे पाओगे या नहीं फ्यूचर में, तो ये सब चीज़ आपको देखना पड़ेगा। नेक्स्ट है फिक्स्ड कॉस्ट, मतलब कितना पैसा आप फिक्स्ड कॉस्ट में लगा चुके हो। सो देखो हर बिजनेस में क्या होता है, एक फिक्स्ड कॉस्ट होता है और एक क्या होता है, एक वेरिएबल कॉस्ट होता है ना। फिक्स्ड कॉस्ट का मतलब क्या होगा, सपोज मान लो अभी जैसे मान लो फॉर एग्जांपल अभी लॉकडाउन के समय क्या है, हम लोग का जो कोचिंग क्लासेस है क्या बिल्कुल ही बंद पड़ा हुआ है ना, स्कूल कॉलेज सब क्या है बिल्कुल बंद है, बट उसका जो रेंट है वो तो हमें पे करना पड़ रहा है, है ना। जो स्टाफ है उनके जो सैलरी है वो तो थोड़ा मोड़ा हमें देना पड़ रहा है, तो पैसा कहाँ से आएगा, स्टूडेंट तो ही दे नहीं रहे हैं बिल्कुल ही, तो वो कहाँ से आएगा। तो ये हमारा क्या है, हमारा है फिक्स्ड कॉस्ट, है ना। तो इसे भी पहले हमें एनालाइज करना पड़ेगा कहीं से भी पैसा लेने से, क्योंकि सपोज मान लो यहाँ पे मैं दे रहा हूँ दस हज़ार, ठीक है फॉर एग्जाम्पल, और मुझे कहीं और भी अब देना पड़ेगा दो हज़ार, तो ये बारह हज़ार, मतलब एक तो मैं ये दे ही नहीं पा रहा हूँ, ये मैं कैसे दूंगा, तो इन दोनों को पहले हमें देखना पड़ेगा। इसलिए कहा जाता है if fixed operating costs like rent, insurance premium, salaries are high, it's better to reduce the debt financing. आपको कहीं बाहर से पैसा नहीं लेना चाहिए, नहीं तो क्या होगा, वो बर्डन हो जाएगा, एक बोझ हो जाएगा हमारे फर्म के ऊपर, है ना। कंट्रोल, अब सपोज मान लो अगर हम बाहर से पैसा नहीं लेते हैं और सिर्फ अगर खुद के हाथ में पैसा, खुद का पैसा लगाते हैं तो क्या होगा। सिंपली देखो, जितना ज़्यादा आप पैसा खुद का लगाते हो तो लोगों से आप पैसा नहीं लोगे, जब आप लोगों से पैसा नहीं लोगे तो क्या होगा, उन लोगों का जो कंट्रोल होगा वो भी कम होते चला जाएगा, ठीक है ना। मतलब कि मान लो पहले मान लो पाँच सौ लोगों का वोट के ऊपर कोई एक डिसीजन लिया जाना था, ठीक है, जबकि अभी जो है सिर्फ हंड्रेड लोगों के डिसीजन पे ही, जो वोट पे ही डिसीजन लिया जा सकता है। तो जितना आप, आपका जो शेयर होल्डर्स है ज़्यादा पैसा लगा के नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स कम हो तो हमारे लिए ज़्यादा सही है, ठीक है। सो कहीं ना कहीं कंट्रोल को भी हमारा जो फाइनेंशियल डिसीजन है वो क्या करता है, अफेक्ट करता है।
नेक्स्ट है मार्केट, कैपिटल मार्केट कंडीशन। अब इसके बारे में आप बाद में पढ़ोगे, कैपिटल मार्केट के बारे में, जिसके बारे में आप सेबी के बारे में पढ़ोगे, स्टॉक एक्सचेंज के बारे में पढ़ोगे, तो वहाँ पर आपको मिलता है ये सब कि कैसे निफ्टी, सेंसेक्स, इन सभी के कारण क्या होता है, कैपिटल मार्केट का जो चेंज है, कंडीशंस जो है उनके जो चेंज हो रहे हैं, उससे भी क्या होगा, हमारा बिजनेस का जो financial decision है वो अफेक्ट होता है, ठीक है। So during rising trend in capital market it is easy to accumulate share holders fund, otherwise better to depend on borrowed fund. So देखो, लोगों से पैसा लेना कब ज़्यादा सही होता है, जब कैपिटल मार्केट क्या हो, जब कैपिटल मार्केट आगे बढ़ रहा हो, ठीक है, जब ट्रेंडिंग में हो आपका, जब जो पैसा जो आगे मार्केट में बढ़ रहा हो तो अच्छा होता है लोगों से पैसा लेना, नहीं तो बेसिकली अच्छा क्या है कि आप बोरोड फंड पे ही आप चलो, ठीक है ना। सो, अगर हम ओवरऑल बात करें तो क्या क्या फैक्टर्स हमने पढ़ा फाइनेंसिंग डिसीजन के बारे में। पहला हमने पढ़ा था कॉस्ट, दूसरा हमने पढ़ा था रिस्क, फिर हमने पढ़ा flotation cost, cash flow position, fixed cost, control, capital market condition, ठीक है। सो ये सारे के सारे क्या थे, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। I hope कि आपको ये समझ में आ चुका होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं आगे। आगे हमारे पास में है dividend decision. डिविडेंड का मतलब क्या होता है आपको पता होगा, अगर आप कहीं पे भी शेयर आप खरीदते हो तो उस पर जो रिटर्न मिलता है उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं डिविडेंड, ठीक है। अब देखो, सपोज मान लो यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट होता है जिसे हम कहते हैं रिटेन अर्निंग, ठीक है, और बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है रिटेन अर्निंग का, और आपके एग्जाम में भी बहुत बार पूछा गया है। तो सपोज मान लो फॉर एग्जांपल के तौर पर मैं आपको बता रहा हूँ, मान लो मेरे पास इस बार हंड्रेड रुपीज़ हमने कमाया, ठीक है, हंड्रेड रुपीज़ हमने कमाया, और इसमें से मान लो डिविडेंड के रूप में मेरे पास दो ऑप्शन है, ठीक है। एक तो ये है कि मैं क्या करूँ, इसमें से कुछ पैसा तो सबसे पहले कंपनी रिजर्व में रख लेगी, मान लो बीस रुपये रख लिया, बच कितना गया एट्टी। अब इस एट्टी रुपीज़ को क्या कर रहा है, एट्टी रुपीज़ को वो चाहे तो बिजनेस में दोबारा यूज़ कर सकता है या फिर लोगों में डिविडेंड बांट सकता है, है ना। अब अगर मान लो मैं डिविडेंड बांट देता हूँ अस्सी रुपया, तो मेरा बिजनेस आगे कभी बढ़ ही नहीं पाएगा, क्योंकि पैसा जितना मैंने लगाया था उससे पैसा कमा के मैंने लोगों में बांट दिया, मतलब प्रॉफिट हमने सैलरी में ख़त्म कर दिया, अपना सैलरी निकाल लिया, अपना बेनिफिट निकाल लिया, बट कंपनी का डेवलपमेंट तो नहीं हो रहा है। इसका एक दूसरा उपाय क्या है कि थोड़ा पैसा हम इधर भी फेंके, मान लो चालीस रुपया, और चालीस रुपया हम लोगों में भी बांट दें, ठीक है ना। और इन्हीं दोनों के ऊपर हमें जो डिसीजन ले, लेना पड़ता है वो क्या होता है, हमारा dividend decision होता है, ठीक है। सो बेसिकली dividend decision अकेला डिविडेंड के बारे में ही नहीं बल्कि ये रिटेन अर्निंग के बारे में भी है। रिटेन अर्निंग का मतलब क्या होता है, plowing back of the money और profits earn from the firm, from the business. Business से आपने जो भी पैसा लगा ली, कमा लिया, उसको फिर से आप बिजनेस में जब डालोगे तो उसे आप क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं रिटेन अर्निंग, ठीक है। और इसका बहुत बेनिफिट भी होता है, ठीक है, वो हम बाद में देखेंगे। So it concern with the disposal of profit. Profit को आप कहाँ और कैसे आप बांटोगे उसी के बारे में हम बात करते हैं कहाँ पर, dividend decision में। A portion of the profit is retain in the business for growth and expansion, जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम कहते हैं retain earning. That part of the business is called, uh, the profit is called retained earning, ठीक है। And the rest of the profit is distributed to the shareholders in the form of dividend. और जो बचा हुआ पैसा होता है उसे हम कहाँ फेंक देते हैं, उसे हम देते हैं लोगों को, जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम कहते हैं डिविडेंड, ठीक है। बहुत ही ईजी समझ में आने के लिए होगा, ठीक है। और यहाँ पर एक टर्म यहाँ पर दिया गया dividend policy, that means all the rules regulations and the terms which are considered before providing dividend, उसको हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं डिविडेंड पॉलिसी, ठीक है। और ऑफकोर्स यहाँ पर कुछ स्टेट्यूट का भी कहना है, वो हम बाद में देखेंगे, हमारे लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है वो, ठीक है, लॉ की बात जस्ट आपको जान के रखो रिटर्न अर्निंग क्या होता है, डिविडेंड क्या होता है, ठीक है। Here is the role of financial management that how much is to be retained and how much is to be distributed. मैंने आपको अभी बताया था कितना रुपया आप अपने जेब में डालोगे, अपने बिजनेस में डालोगे, और कितना रुपया आप आ, लोगों को दोगे ताकि वो लोग भी खुश रहे। अब ऐसा भी नहीं हो सकता है कि आप कम पैसा लोगों को दे दो और ज़्यादा पैसा बिजनेस में लगा लो, तो क्या होगा पता है, कल होके वो आपका शेयर मार्केट में बेचना शुरू कर देंगे, आपका शेयर का वैल्यू कम होने लगेगा, है ना। सो दोनों को ही हमें ध्यान में रखना पड़ता है। Factors affecting dividend decision, तो क्या-क्या फैक्टर्स हैं जो कि dividend decision को अफेक्ट कर सकते हैं। सबसे पहला अमाउंट ऑफ अर्निंग, आपने कितना पैसा कमाया, जितना पैसा कमाया उसी के ऊपर आप डिविडेंड लोगों में बांटोगे। तो dividend decision always depends on the amount of profit earn during current period, ठीक है, कितना प्रॉफिट आपने एक साल में कमाया उसी के ऊपर तो आप बांटोगे लोगों में पैसा, है ना। दूसरा है स्टेबिलिटी ऑफ द अर्निंग, मतलब आपका जो अर्निंग है वो स्टेबल है या फिर बस घटते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, या फिर आगे बढ़ता है या फिर कम हो रहा है, तो उन सभी चीज़ों के ऊपर डिपेंड करता है क्या चाहिए हमारा dividend decision, ठीक है। So stable earning promotes higher dividend, जितना ज़्यादा आप अच्छा कमाओगे उतना ज़्यादा आप क्या कर पाओगे, लोगों में बांट पाओगे, लोगों को दे पाओगे, और जितना अच्छा आप लोगों को दोगे उतना ही ज़्यादा वो आपका और शेयर खरीदेंगे, मार्केट में आपके शेयर का डिमांड और बढ़ेगा। तो इस तरह से क्या होता है, बिजनेस चलते रहेगा आपका, है ना, आपके फॉर्म में कहीं ना कहीं पैसा ज़्यादा आते रहेगा। स्टेबिलिटी ऑफ द डिविडेंड, अब देखो सपोज मान लो एक बिजनेसमैन है या एक कंपनी है, मान लो आप ही सोच के देखो आपने कहीं पर दस हज़ार रुपया लगाया, ठीक है, जिस साल आपने दस हज़ार रुपया लगाया, सोच के देखो हम वो खेलते हैं ना कमेटी खेलते हैं, मान लो मैंने क्या किया, मैंने हर महीना किसी एक कमेटी में दस, एक मान लो एक साल में मैंने टोटल दस हज़ार रुपया डाला, ठीक है, और देखते हैं कि साल के अंत में एक बार इसने मुझे अट्ठारह हज़ार रुपया दे दिया, मैं बहुत ज़्यादा खुश हो गया। अगला बार मैं इसमें पचास हज़ार रुपया डाल दिया क्योंकि यहाँ पर मुझे फ़ायदा दोगुना के आसपास मिला था। जिस साल मैंने पचास हज़ार रुपया डाला उस साल भी इसने मुझे लगभग लगभग दो लाख रुपया दे दिया, मैं और ज़्यादा, सॉरी दो लाख नहीं सोचो, मान लो एक लाख रुपया दे दिया, मैं और खुश हो गया, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो प्रॉफिट है वो बहुत ज़्यादा हो रहा है। अगला बार मैंने पाँच लाख रुपया लगा दिया, ठीक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा फायदा हो रहा था। अब देखते हैं इस बार, इस बार ये पता चला हमें कि इस बार जो आपको सिर्फ दो लाख रुपया मिलेगा या तीन लाख रुपया मिलेगा, क्यों? क्योंकि हम लॉस में चले गए। तो इसका मतलब क्या हुआ, आपका जो यहाँ पर जो डिविडेंड मिल रहा था ये स्टेबल नहीं था। क्या नहीं था? स्टेबल नहीं था, फिक्स नहीं था। तो बहुत ज़्यादा इनकम होना भी रिस्क होता है और बहुत कम इनकम होना भी प्रॉब्लम होता है ना। होना क्या चाहिए था, नॉर्मली मार्केट की कंडीशन के हिसाब से दस हज़ार था, पंद्रह हज़ार मिलता, पचास था, साठ मिलता, सत्तर मिलता, पाँच लाख लगाया था, साढ़े पाँच लाख मिलता, छः लाख मिलता, तो ठीक है, समझ में आता कि हाँ ठीक है, नॉर्मल है। बट अचानक से बहुत ज़्यादा हो रहा है, अचानक से बहुत कम हो रहा है, तो ये स्टेबल नहीं है। और जब भी ऐसा होगा तो क्या होगा, लोगों का कॉन्फिडेंस खराब होगा, ठीक है। या तो आपका रेपुटेशन बढ़ेगा जब आप अच्छा इसको मेंटेन करके रख पाओगे, नहीं रख करके रख पाओगे तो आपका क्या होगा, रेपुटेशन घटने लगेगा, है ना। तो बस इसी चीज़ को हम यहाँ पर देखते हैं।
नेक्स्ट है ग्रोथ अपॉर्चुनिटी। मार्केट में बहुत सारे ऐसे मौके मिलते हैं जो आप क्या कर सकते हो, ग्रोथ कर सकते हो। अब ये ग्रोथ कब होगा, वही जब पिछले वाला पॉइंट अगर सही होगा तो, है ना। So fewer dividends may given, may be given to the investors if the company is having growth expansion project. देखो कई बार ऐसा भी होता है कि हम डिविडेंड कम भी देते हैं, ठीक है, स्टेबल नहीं होता है या हम कम भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कभी-कभी कम भी देना पड़ता है। बट जब आप कम दे रहे हो तो आपको दिखाना पड़ेगा कि देखो भाई हम पैसा तो हम कम दे रहे हैं, पैसा हम क्या कर रहे हैं, पैसा तो हम कम दे रहे हैं, बट आपका ग्रोथ कितना हो रहा है, आपका जो फर्म है उसका पैसा जो है क्या है वो बढ़ रहा है। अब देखो कहीं ना कहीं इससे फ़ायदा किसका है, इक्विटी शेयर होल्डर्स का ही है। अगर मान लो कंपनी का जो वैल्यू है, नेट एसेट्स अगर मान लो बढ़ता रहेगा तो उसके जो शेयर्स के वैल्यू है वो भी बढ़ते रहेंगे। तो सपोज मान लो जो शेयर मैंने सौ रुपये करके खरीदा था, आज अगर वही शेयर अगर पाँच सौ रुपये हो जाए, मुझे डिविडेंड कम मिल रहा है, या वही शेयर अगर मान लो एक सौ पचास रुपये हो जाए, दो सौ रुपये हो जाए, तो मैं कोई दिक्कत नहीं है, मेरे एसेट का तो वैल्यू बढ़ रहा है ना, है ना। तो इसको भी आपको दिखाकर समझाकर क्या करना पड़ता है, हमें, अ, जो है, अ, डिविडेंड बांटना होता है, है ना। ओके, नेक्स्ट देखते हैं कैश फ्लो पोजीशन। ये भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, कैश फ्लो का पोजीशन कैसा है, ठीक है। अगेन पेमेंट ऑफ डिविडेंड होगा कहाँ से, आउटफ्लो ऑफ कैश होगा। इसके लिए क्या चाहिए होगा आपके पास, अ, अवेलेबल अमाउंट ऑफ पैसा होना पड़ेगा। तो enough cash must be available for declaration of dividend. आपने डिविडेंड डिक्लेयर तो कर दिया बट देने के लिए पैसा ही नहीं है, तो फिर फायदा क्या हुआ? ये तो वही हो गया ना कि जैसे गवर्नमेंट करती है कि हाँ बीस, बीस लाख करोड़, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल दे रहे हैं, बट कहाँ दे रहे हैं पता ही नहीं चल रहा है, तो वैसा कहानी नहीं होना चाहिए। नहीं तो क्या होगा, जैसे हम लोग का गवर्नमेंट से भरोसा उठ जाता है उसी तरह से यहाँ पर भी भरोसा उठ जाएगा, है ना। शेयर होल्डर्स प्रेफरेंस, आपको ये भी देखना पड़ता है कि शेयर होल्डर्स का प्रेफरेंस क्या है। अब देखो बेसिकली शेयर होल्डर्स हो जो होते हैं वो दो तीन अलग-अलग तरह के होते हैं। एक शेयर होल्डर वैसा भी होता है जो इंट्राडे करके अपना काम चलाता है, इसका मतलब ये हुआ कि वो पैसा लगाता है और चाहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा पैसा मिल जाए, ठीक है। एक शेयर होल्डर वो भी होता है जो पैसा लगाता है और सोचता है कि मुझे लंबे समय में थोड़ा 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 पैसा मिलता रहे, है ना। So, uh, shareholder generally wants to get income, uh, from their investment, hence at least minimum dividend must be distributed every year. या सपोज मान लो अगर कोई एक लाख रुपए आपके फर्म में आपके बिजनेस में लगाया है तो कम से कम उसको जो नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न जो बिजनेस का चल रहा है आज के समय में मान लो बीस परसेंट है, तो उसको साल में कम से कम बीस हज़ार रुपये तो आपको देना पड़ेगा। अगर आप ये भी नहीं दे रहे हो, बारह हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार भी नहीं दे रहे हो, जो जितना उसे बैंक भी दे, दे देता, बैंक भी उसे कुछ इंटरेस्ट दे देता, आप वो भी नहीं दे पा रहे हो, तो समझ लो कि आप उसका ट्रस्ट आपसे उठता जाएगा, कॉन्फिडेंस आपसे कम होता जाएगा और बाद में क्या करेगा, आपके शेयर को मार्केट में बेच देगा। इससे क्या होगा, आपके शेयर का वैल्यू भी क्या होगा, धीरे धीरे घटने लगेगा, है ना। ओके, टैक्सेशन पॉलिसी, और ये टैक्स का पॉलिसी तो आपको पता है पहले से ही कि हमारा जितना भी बिजनेसमैन है वो मॉनेटरी पॉलिसी और फिस्कल पॉलिसी से बहुत ज़्यादा क्या होते हैं, अ, अफेक्टेड होते हैं ना। So if the tax on dividend is higher, it is better to pay less way of dividend. अब देखो हमने अभी तक तो अभी यही देखा कि डिविडेंड दिया जाता है, बट आपको ये पता होगा या फिर नहीं भी हो सकता है कि डिविडेंड के ऊपर भी एक टैक्स दिया जाता है, ठीक है। Dividend tax, corporate dividend tax, C D T, C D T, corporate dividend tax दिया जाता है गवर्नमेंट को। मतलब ये हुआ कि गवर्नमेंट कंपनी आपको जितना डिविडेंड देगी या जितना आपको मार्केट में डिविडेंड देना है उसके ऊपर भी गवर्नमेंट को टैक्स देना है। तो कंपनी क्या चाहेगी, कम से कम डिविडेंड दे, ठीक है, कम से कम क्या करे, डिविडेंड दे, ठीक है।
और क्या करे, गवर्नमेंट को टैक्स देने से बचे। बट इसका एक फ़ायदा भी हो सकता है, कंपनी आपको डिविडेंड तो कम देगी बट आपका जो पैसा है कहीं ना कहीं वो कहाँ यूज़ करेगी फिर से, बिजनेस में, जिससे क्या होगा, नेट एसेट बढ़ेगा, नेट एसेट बढ़ेगा, आपके, अ, शेयर्स का वैल्यू बढ़ेगा, नेटवर्थ बढ़ेगा, है ना। तो कहीं ना कहीं आप ही का बेनिफिट हो रहा है। या फिर ऐसा भी कर सकती है कंपनी कि पैसा को रिटर्न अर्निंग कर लिया गया है और आपको नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ा दिया गया है एज बोनस शेयर, ठीक है, तो इससे भी क्या है, आप ही का बेनिफिट हो रहा है, तो ऐसा भी किया जा सकता है। But dividends are free of tax, but the dividends are free of tax in the hands of shareholders as dividend distribution, uh, dividend decision tax is, uh, levied on companies. मैंने आपको पहले बताया था टैक्स कौन भरेगा, टैक्स कंपनीज भरती है, लोग नहीं भरते हैं। मतलब आपको जो इनकम मिला तो आपको उसके ऊपर टैक्स नहीं देना है, ठीक है। उस डिविडेंड के ऊपर जो है डिविडेंड का टैक्स कौन देगा, वो कंपनी दे रहा है, ठीक है। तो इसलिए कंपनी को ये सब चीज़ पहले ही सोचना पड़ता है। So if the tax policy, present tax policy, in the present tax policy, uh, shareholders may demand higher dividend. और देखो इसका दो अलग-अलग चीज़ निकला। मैंने क्या बताया कि कंपनी क्या चाहेगी, कम से कम टैक्स, अ, डिविडेंड दे ताकि उसको टैक्स कम देना पड़े, ठीक है। जबकि यहाँ पर लोग क्या चाहेंगे कि उसे ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स मिले। क्यों? क्योंकि इनको टैक्स नहीं पे करना है, इनको जो पैसा मिले उस पर टैक्स नहीं पे, पे करना है। वो टैक्स कौन दे रहा है, वो टैक्स ऑलरेडी कंपनी देगी, ठीक है। सो अपने तरफ से तो यही, यही सोचेंगे। तो ये दोनों ही चीज़ चलते रहता है। और भी कुछ कुछ टर्म्स है जैसे कि स्टॉक मार्केट रिएक्शन, मार्केट का क्या रिएक्शन है उस पर भी डिपेंड करता है डिविडेंड के बारे में, ठीक है। एक्सेस ऑफ कैपिटल मार्केट, मतलब कि, अ, बहुत सारे कंपनीज ऐसे भी होते हैं जिनका जो है, अ, लिस्टेड कंपनी होते हैं, उनका मार्केट में उनका, अ, चलता है, ठीक है। सो वो बहुत, अ, कम ही डिपेंड करते हैं रिटर्न अर्निंग के ऊपर, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा वो क्या कर सकते हैं, वो अपने डिविडेंड को बांट सकते हैं, बेसिकली वो रिपीटेड कंपनी के साथ ही होता है, ठीक है। और उसके बाद में आता है लीगल कंस्ट्रेंट्स, अ, कुछ, अ, जितने भी कंपनीज है उसे कंपनीज लॉ 2013 के हिसाब से, रूल्स रेगुलेशंस के हिसाब से ही चलना पड़ता है जब भी डिविडेंड देना है, तो ये सब चीज़ आपको बाद में पढ़ेंगे, ठीक है। देन, अ, कॉन्ट्रेक्चुअल कंस्ट्रेंट्स हैं, तो ये सब बहुत सारे पॉइंट्स हैं, इतना आपको देखना नहीं है, आप 6 से 7 देख के रख लो, वही आपके लिए बहुत है, ठीक है। क्या है, अमाउंट ऑफ अर्निंग, ठीक है, stability of earning, stability of dividend, then, uh, growth opportunity, cash position, cash flow position और share holders preference, taxation policy, इतना आप देख लो बहुत ज़्यादा है, ठीक है। सो स्टूडेंट इस तरह से हमने आज का ये सेकंड क्लास जो है कवर कर लिया है, ठीक है। लास्ट आपके पास बच जाता है फाइनेंशियल प्लानिंग, ये दूसरा टॉपिक है, ठीक है। मैंने अभी तक आपको, अ, यहाँ तक नहीं लेकर गया अभी तक, ठीक है। सो आई होप कि यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया होगा। कोई अगर क्वेश्चन, कोई डाउट अगर होता है तो आप मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। चलो मिलते हैं अगले क्लास में, बाय बाय, थैंक यू। कोई भी क्वेश्चन, कोई भी डाउट हो तो पूछो। अ, वीडियो पसंद आया तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो चैनल को। और पहले वाला जो पार्ट है पार्ट 1, वो अगर नहीं देखो तो वो भी देख लो और शेयर जरूर करना, ठीक है। चलो बाय बाय, थैंक यू।
सब्सक्राइब करें GYAN WISDOM चैनल को और बेल आइकन क्लिक करें लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।